हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Redmi 9i phone में hanging problem देखने को मिल रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 9i phone है, वो जो है बहुत हैंग हो रहा है गाइस गेम खेलने में या किसी भी एप्लीकेशन को चलाने में, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे solve करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो hanging problem को solve करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है गाइस, अपने बैकग्राउंड में से एप्लीकेशन को क्लियर कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड में कुछ एप्लीकेशन को चलाए हैं। अगर आपके फ़ोन में जो है यहाँ पर बैकग्राउंड में बहुत सारे एप्लीकेशन रन हो रहे होंगे, जैसे कि गेम्स हो गया, वेबसाइट हो गया या वीडियोस या म्यूज़िक वगैरह, तो भी जो है आप लोगों को hanging problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पर से सभी एप्लीकेशन को क्लियर कर देना है गाइस। क्लियर करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर क्रॉस का बटन है, क्रॉस के बटन पे क्लिक कर दीजिए, सभी एप्लीकेशन यहाँ पर से क्लियर हो जाएंगे और आप लोगों को जो hanging problem है वो भी solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, यहाँ पर से आप लोगों को ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ऑप्शन है guys, wifi, mobile data, Bluetooth, उसके बाद hotspot, near by share, location, ये सब ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अगर आपके फ़ोन में जो है ये सब ऑप्शन भी ऑन रहेगा सभी, तब भी जो है आप लोगों का फ़ोन हैंग होगा। तो अगर आप लोग ये सब ऑप्शन यूज़ नहीं कर रहे हो गाइस, तो यहाँ पर से उन ऑप्शन को जो है ऑफ़ कर सकते हो। ऑफ़ करने के बाद भी जो है आप लोगों का hanging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ऊपर के साइड में एक जीमेल का प्रोफाइल देखने को मिलेगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, सेटिंग्स का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है गाइस नेटवर्क प्रेफरेंस का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। और यहाँ पर जो बीच वाला ऑप्शन देख सकते हो ऑटो अपडेट ऐप्स लिखा हुआ है, इस पर अगर हम क्लिक कर देंगे, क्लिक करते ही यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके फ़ोन में ऊपर के दो ऑप्शन पे सेट है, मतलब ओवर एनी नेटवर्क्स और ओवर वाईफाई ओनली में, तो क्या होगा गाइस, अगर आपके फ़ोन में डाटा ऑन करोगे आप लोग या वाईफाई को कनेक्ट करोगे अपने फ़ोन से, तब जो है बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन अपडेट होते रहेंगे, तब भी जो है आप लोगों को hanging problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को इस ऑप्शन को ऑफ करना है गाइस। ऑफ करने के लिए देख सकते हैं एकदम लास्ट वाला option don't auto update apps, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर दीजिए। अभी जो है आप लोगों के फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में डाउन अपडेट नहीं होंगे, ठीक है गाइस। तो ये करने से भी आप लोगों का hanging problem बहुत हद तक कम हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने स्टोरेज को खाली कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज फुल होगा तब भी जो है आप लोगों को hanging problem देखने को मिल जाएगा। तो स्टोरेज को खाली करने के लिए यहाँ पर से आप लोग गैलरी में से फ़ोटोज़ या वीडियोज़ वगैरह को डिलीट कर सकते हो, जो भी आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो। तो डिलीट करने के बाद आपका hanging problem यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अगर आप, आपके फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन डाउनलोड है, जैसे गेम्स या एप्लीकेशन वगैरह, अगर आप लोग वो यूज़ नहीं कर रहे हो तो उन सबको जो है आप लोगों को अनइंस्टॉल कर देना है। क्योंकि गाइस अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन होंगे, आपका रैम फुल हो जाएगा और आपको hanging problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग जिस भी एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर रहे हो गाइस, उस एप्लीकेशन को आप लोग अनइंस्टॉल ज़रूर से कर लीजिएगा, तभी जो है आप लोगों का hanging problem solve हो जाएगा। तो अनइंस्टॉल कैसे करेंगे गाइस? अनइंस्टॉल करने के लिए जिस भी एप्लीकेशन को आप लोगों को अनइंस्टॉल करना है, उस एप्लीकेशन को आप लोगों को लॉन्ग प्रेस करके रखना है। लॉन्ग प्रेस करते ही यहाँ पर एक अनइंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं अनइंस्टॉल का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर दीजिए। आपका जो ये एप्लीकेशन है वो अनइंस्टॉल हो जाएगा और आपका फ़ोन में जो hanging problem है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं एक सिक्योरिटी का ऑप्शन है, यहाँ पर से आप लोगों को अपने फ़ोन को क्लीन कर लेना है। तो क्लीन करने के लिए सिक्योरिटी ऑप्शन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है क्लीनर का, और यहाँ पर देख सकते हैं और एक ऑप्शन है बूस्ट स्पीड का। उसके बाद यहाँ पर ऊपर से भी आप लोग क्लीन कर सकते हैं गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्टिमाइज का ऑप्शन है, तो यहाँ पर से भी क्लीन कर सकते हैं। तो मैं तीनों में से ही दिखा देता हूँ गाइस। पहले मैं क्लीनर पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, क्लीन अप, देख सकते हैं। इस पर क्लिक करते ही आपका फ़ोन यहाँ पर से क्लीन हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को बैक जाना है। बैक जाने के बाद बूस्ट स्पीड पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आएगा गाइस, थोड़ा वेट करते ही देख सकते हैं आ गया बूस्ट स्पीड का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। आपका फ़ोन का जो स्पीड है यहाँ पर थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर से फिर से आप लोगों को बैक में आ जाना है। उसके बाद ऊपर देख सकते हैं गाइस ऑप्टिमाइज़ का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देना है। आपका फ़ोन जो है यहाँ पर से थोड़ा ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा। ऑप्टिमाइज़ होने से भी जो है आप लोगों का फ़ोन का hanging problem जो है वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग क्लीन करते रहना है गाइस कभी कभी अपने फ़ोन को, उससे भी आप लोगों का hanging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है गाइस। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर का, इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद देख सकते हैं ऐप नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो जिस भी एप्लीकेशन को आप लोग ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे हो या आपको लगता है कि उस एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन नहीं आने से भी चलेगा, तो उस एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आप लोगों को ऑफ़ कर देना है। तो नोटिफिकेशन ऑफ करना एकदम ईजी है गाइस। इस साइड में देख सकते हैं एप्लीकेशन के साइड में एक बटन है, इसको ऑफ कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर से जिस जिस एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन आप लोगों को ऑफ करने हैं उसमें क्लिक कर दीजिए, ऐसे करके नोटिफिकेशन ऑफ होता जाता रहेगा। ठीक है गाइस।
तो नोटिफिकेशन ऑफ करने से भी जो है आप लोगों का hanging problem solve हो जाएगा। आपके फ़ोन में अगर ज़्यादा नोटिफिकेशन आता है तब भी आप लोगों को hanging problem देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर से किसी किसी ऐप्स का आप लोग नोटिफिकेशन ऑफ करके रख सकते हैं। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi 9i phone में hanging problem को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।